सिर्फ सिंगल एप्लीकेशन के साथ ही आपको ना सिर्फ skin whitening बल्कि ग्लोइंग इफ़ेक्ट भी मिलने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज आप लोग के साथ एक ऐसा सिंपल फेस मास्क शेयर करने वाली हूँ जो कि ना सिर्फ आपको skin whitening बल्कि ग्लोइंग सी क्रिस्टल क्लियर आपकी स्किन कर देगा। दो स्टेप्स पे बेस करने वाला है। फर्स्ट स्टेप पे मैंने टोमेटो लिया है, उसके ऊपर थोड़ी सी चीनी डाल दी थी। अगर आपके पास शुगर पाउडर की फॉर्म में तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप थोड़ी सी चीनी वैसे भी डालेंगे ना, थोड़ी देर में मेल्ट हो जाएगी। जो जिनकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है या बहुत सेंसिटिव स्किन है तो वो ये वाला स्टेप जो टोमेटो वाला मैं कर रही हूँ वो स्किप कर सकते हैं। जिनकी ऑयली स्किन है तो वो बेफिक्र होकर इस स्टेप को करें। इसके बाद आपको मे बी थोड़ी सी इरिटेशन हो, जो कि आपको पता है टोमेटो के अंदर एक नेचुरल ब्लीच होता है जो कि आपकी पुरानी से पुरानी टैनिंग को भी रिमूव कर देता है और शुगर से आपकी डेड सेल्स रिमूव होगी, जो ब्लैक एंड वाइट हेड्स का प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व होगा। स्किन को डीपली एक्सफोलिएट करेगा। दो से तीन मिनट के लिए बहुत ही जेंटल वे में हल्के हल्के हाथों के साथ आपने इसका मसाज करना है। मसाज करने के बाद आप इसको टेन मिनट्स का रेस्ट दे देंगे। फेस वॉश हम नहीं करेंगे, इसको मैं थोड़ा रेस्ट देने वाली हूँ। उसके बाद हम चलते हैं अपने फेस मास्क की तरफ। यहाँ पर मैंने बेसन ली एक चमचा, एक चमचा मैं दही यूज़ कर रही हूँ। उसके साथ साथ तकरीबन हाफ़ टेबल स्पून मैं यहाँ पर कॉफ़ी पाउडर यूज़ करने वाली हूँ। और कॉफ़ी पाउडर के बाद जिनको एक्नी का प्रॉब्लम है या वो skin whitening चाहते हैं, क्लियर वाइब्रेंट से अपनी स्किन चाहते हैं, तो वो थोड़ा सा एक चुटकी के करीब हल्दी पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं किचन हल्दी यूज़ कर रही हूँ, अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी हो तो वो बेस्ट ऑप्शन है। एक चुटकी आपने डालना है, अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है। और ये ज़बरदस्त हमारा जो फेस मास्क है जो कि ना सिर्फ skin whitening बल्कि ग्लोइंग इफ़ेक्ट भी देने वाला है। इसको हम जस्ट अप्लाई करेंगे, इसका हमें कोई मसाज नहीं करना। हल्के हल्के हाथों से आपने इसको लगाना है। ये इतने प्यारे रिजल्ट्स देगा ना, इंस्टेंटली आपकी स्किन फ्रेश हो जाएगी। बेसन आपको पता है एक नेचुरल एक्सफोलिएटर होता है, स्किन को निखार देता है। और बेसन के साथ दही यूज़ करने का मेन पर्पज़ ये क्योंकि सर्दियाँ आ गई हैं ऑलमोस्ट, तो स्किन पे ड्राइनेस नहीं रहनी चाहिए, तो डीप मॉइस्चर देगा, फुल ऑफ लैक्टिक एसिड होता है, गुड फैट्स प्रोवाइड करेगा। और यहाँ पर जो मैंने कॉफ़ी पाउडर यूज़ किया है वो आपकी स्किन को ब्राइट करता है, फ्रेश करता है, एकदम से जितनी भी टैनिंग होती है उसको बहुत आसानी से रिमूव कर देता है। और हल्दी अगेन जिनको एक्ने का प्रॉब्लम है तो वो हल्दी ज़रूर डालें, और ये एक नेचुरल whitening एजेंट के तौर पे भी यहाँ पे काम करेगा। इन सारी चीज़ों को आपने अच्छी तरीके से लगाकर दस से पंद्रह मिनट का रेस्ट देना है। तकरीबन पंद्रह मिनट बाद आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा गीला है चूँकि इसमें दही यूज़ हुआ हुआ है। अब मैं फेस वॉश के साथ अपना मुंह वॉश कर लूँगी ताकि जो भी दही की चिकनाई थी वो सारी अच्छी तरह से रिमूव हो जाए। बिल्कुल फेस मैं अपना वॉश कर चुकी हूँ, आपको मैं सनलाइट में दिखाती हूँ ताकि मैं इसके ऑनेस्ट और क्लियर रिजल्ट्स दिखा सकूँ। आप इस रेमेडी को हफ्ते में एक दफ़ा भी यूज़ कर लेंगे ना तो काफ़ी होगा। होप्स आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सी यू नेक्स्ट टाइम, खुदा हाफिज़।